Hi everyone, welcome to Current Crunch. जो आज ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं उनके लिए मैं बता दूं, हम कवर कर रहे हैं ये सीरीज जिसमें हम पढ़ेंगे nitin sangwan सर की Essential Sociology और साथ में कुछ टाइम के बाद इग्नू का sociology मटेरियल जो आपके upsc सिविल सर्विस एग्जाम्स के लिए रेलेवेंट है वो भी हम कवर करने वाले हैं। फाइन, तो ये, अ, इसकी जो टारगेट ऑडियंस है वो स्टूडेंट्स जो प्रिपेयर कर रहे हैं सिविल सर्विस एग्जाम्स, चाहे वो upsc हो या स्टेट पीएससी या कोई भी ऐसा एग्जाम जिसमें sociology की कोर कॉन्सेप्ट्स आपको समझने हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो do stay till the end, ये लेक्चर काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। ये मैं आपको काफ़ी रियल लाइफ एग्जाम्पल्स लेके ये सारे टॉपिक समझाऊंगी। तो पहला टॉपिक जो हमें कवर करना है scope of the subject of sociology. तो स्कोप आपको पता है किसी भी सब्जेक्ट का मीन्स उसका एरिया ऑफ फोकस क्या है, उस सब्जेक्ट के अंडर आपको क्या-क्या पढ़ना है। फाइन, तो जब scope of sociology की बात होती है तो sociology के अंडर आप क्या-क्या स्टडी करते हैं। अब ये सिस्टमैटिक स्टडी ऑफ society है, ये मैंने आपको लास्ट लेक्चर में भी बताया था कि जो सोशियोलॉजिकल डेलिब्रेशंस थी वो पहले भी हुआ करती थी, जैसे man is a social animal, ये एरिस्टोटल ने काफी पहले कहा था। और जो sociology है ये एक यंगर सोशल साइंस है, नाइनटीन सेंचुरी में एस्टैब्लिश हुआ है। तो फिर बाद में क्या हुआ ऐसा कि sociology को एज अलग डिसिप्लिन जो लाया गया, क्या डिफरेंस था उसमें कि अब जो society की स्टडी है वो सिस्टमैटिक और साइंटिफिक हो गई। फाइन, और ये स्टडी करता है ह्यूमन society को एज इंटरकनेक्टेड होल, अलग इंडिविजुअल्स को ही स्टडी नहीं करता, वो आपस में उनका पैटर्न ऑफ इंटरैक्शन कैसा है, पैटर्न्स ऑफ सोशल इंटरैक्शन ये देखता है। ठीक है, interconnected whole and how society and the individuals interact with with each other. ठीक है, तो जो ये इंटरैक्शन वाली बात है यही आप स्कोप मान के चलो, इससे आपको समझ में आएगा कि sociology का स्कोप कितना वाइड है। अब देखो मैं आपको कैसे पढ़ा रही हूँ, मेरे बात करने का तरीका आपके साथ कैसा है और मैं अपने फ्रेंड से कैसे बात कर, करूंगी, ये दोनों जो है ये sociology के स्कोप में आएंगे। दो इंडिविजुअल्स आपस में कैसे इंटरैक्ट करते हैं, एक इंडिविजुअल अपने घर में कैसे बात करता है, अपने ऑफिस में कैसे अलग बात करता है, अगर वो एक शॉपकीपर से इंटरैक्ट कर रहा है तो किस तरीके से इंटरैक्ट करेगा, ये सारी चीजें, मतलब एक छोटी एक माइक्रो चीज और बहुत एक मैक्रो लेवल की चीज। जैसे अगर आप ग्लोबल लेवल में देखो, चाहे वो टेररिज्म को स्टडी करना हो वो भी इसके स्कोप के अंडर आता है, और स्मॉल लेवल का दो फ्रेंड्स का इंटरेक्शन वो भी इसके स्टडी इसके स्कोप के अंडर आता है। तो काफी एक वाइड स्कोप है sociology का। जनरल स्टडी इंप्लाई करता है and other social science disciplines deal with more specific areas while sociology takes a broader view, ठीक है। ये आपको जनरल स्टडी इम्प्लाई करता है कि सोशल साइंस डिसिप्लिन्स जो हैं, जैसे आपका साइकोलॉजी हो गया, वो क्या पढ़ता है ह्यूमन, आप बोलोगे, um, मेंटल बिहेवियर को, आपके मेंटल बिहेवियर, आपके माइंड को स्टडी करेगा साइकोलॉजी, ठीक है। और sociology क्या करेगा, वो society एज अ होल को स्टडी करेगा। तो sociology जो है it takes a broader view. Sociology seeks to study society and to analyze it in terms of social relations that have a pattern, ठीक है। Sociology seeks to explore how and why societies emerge, persist and then change. ये explain करते हैं socio-, so-, societies emerge क्यों हुई, persist कैसे हो रही हैं और social changes कैसे आ रही हैं, ठीक है। तो इसका जो scope है उसमें आता है study of social groups, institutions and social processes. Social processes basically आपका क्या होता है, देखो society में क्या-क्या हो रहा है, जैसे कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं, या कोऑपरेशन की बात करो, या सोशलाइजेशन की बात करो, जो इंडिविजुअल यूनिट्स आपकी society को कंप्राइज करते हैं, को ऑर्गेनाइज करते हैं, को कॉन्स्टिट्यूट करते हैं आपकी society को, वो अलग सारे प्रोसेसेस, उनको आप एक नाम देते हो कॉल्ड सोशल प्रोसेसेस। तो ये सारी चीजें जो है वो कौन पढ़ता है, sociology. ये भी sociology का स्कोप है, हमें स्कोप पढ़ रहे हैं sociology का, that means हमें ये बोलना है कि sociology के अंडर क्या-क्या चीजें हम पढ़ाई, क्या-क्या स्टडी जो है sociology के अंडर वो होती हैं, ठीक। अब देख लो the scope of sociology studies extremely wide, ठीक है। ये फोकस करता है on <clears throat> sorry on interactions between individuals as that of a shopkeeper with a customer, between two friends और फैमिली मेंबर्स, वो सारा इसके स्कोप में आता है, ठीक है। और एनालाइज करता है नेशनल एंड इंटरनेशनल इश्यूज को as well in a systematic manner. तो जैसे मैंने आपको कहा टेररिज्म एक ग्लोबल चीज है, उसको भी एनालाइज करेगा, उसके रीजंस को भी देखेगा एक सोशल पर्सपेक्टिव से, और आपका फ्रेंड के साथ आपका इंटरेक्शन कैसा चल रहा है उसको भी एक सोशल पर्सपेक्टिव से देखेगा। तो काफी इसका एक वाइडर स्कोप आ जाता है। फर्दर scope of sociology जो है it is more in the direction of analysis of social problem and social systems and not in the normative suggestions. अब देखो ये आपको प्रॉब्लम को एनालाइज करके देता है, सोशल सिस्टम्स को, सोशल प्रॉब्लम्स को एनालाइज करता है, लेकिन ये आपको उसके सोल्यूशंस नहीं देता है। फाइन, कि हमें क्या करना चाहिए, ये वो सोल्यूशंस आपको नहीं प्रोवाइड करता है। अब वो क्यों नहीं प्रोवाइड करता है, क्योंकि इसमें एक बायस आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई इंसान वुमेन एम्पावरमेंट में बिलीव नहीं करता है, ठीक है, अब वो जेंडर रिलेटेड चीज को पढ़ रहा है, अब अगर उस फाइनली उस स्टडी का वो कोई सोल्यूशन दे तो उसके सोल्यूशन में उसका एक बायस इन्वॉल्व होगा, तो इस वजह से सोल्यूशन नहीं प्रोवाइड करता है, सिर्फ एनालाइज करता है सोशल प्रॉब्लम्स को, उनके रीजंस आपके सामने रखता है, उसको एक क्रिटिकल पर्सपेक्टिव आपको देता है उन प्रॉब्लम्स का। अब देख लो जो ये वाला पैराग्राफ है ये मैंने खुद से अभी स्किप किया है क्योंकि ये वो पोर्शन है जो आप थिंकर्स में पढ़ोगे, तो अभी ये आउट ऑफ द टॉपिक हो जाएगा अगर मैं अभी आपको सोशल फैक्ट्स क्या होते हैं, सोशल एक्शन क्या होते हैं समझाने बैठूंगी। बस इतना समझ लो ये कुछ इसमें दिया हुआ है, ये कुछ इंडिविजुअल कॉन्सेप्ट्स हैं जो कुछ थिंकर्स ने दिए हैं और उन थिंकर्स के अकॉर्डिंग वो इंडिविजुअल कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो scope of sociology के अंडर आते हैं, ठीक है।
आगे देख लो, एटीन एटीज़ के बाद sociology जो है इसको इस्टेब्लिश किया गया वेरियस डिपार्टमेंट्स में यूरोप में, ठीक है। तो पहला डिपार्टमेंट था वो इस्टेब्लिश किया दुर्खेम ने इन फ्रांस। दुर्खेम ने डिवाइड किया स्कोप को as social morphology, social physiology and general sociology, ठीक है। दुर्खेम हमें, अ, ये हमें इंडिविजुअली पढ़ना है थिंकर। अब यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ social morphology, physiology and general sociology क्या हुआ। सोशल मॉर्फोलॉजी क्या होता है, किसी चीज का स्ट्रक्चर। फिजियोलॉजी क्या हुआ, किसी चीज के फंक्शंस। तो मॉर्फोलॉजी आपको बताता है सोशल स्ट्रक्चर, society का कुछ स्ट्रक्चर बना हुआ है। फॉर एग्जाम्पल इसमें एक फैमिली इंस्टीट्यूशन है, इसमें मैरिज है, इसमें एजुकेशन है, इसमें पॉलिटिक्स है, फाइन, ये कुछ स्ट्रक्चर है society का। सोशल फिजियोलॉजी बोलता है कि ये जो स्ट्रक्चरल चीजें हैं इनका कुछ फंक्शन है, ये society को कोहेसिवनेस लाते हैं society में, that means एक यूनिटी लाते हैं society में, ठीक, एक यूनिटी लेके आते हैं society में। ये सोशल मॉर्फोलॉजी बताता है। सोशल फिजियोलॉजी बताता है कि सोशल मॉर्फोलॉजी की जो चीजें हैं, that means society का, का जो स्ट्रक्चर है उसमें जो स्ट्रक्चरल यूनिट्स हैं, जैसे फैमिली हो गया, मैरिज हो गया, किनशिप हो गया, पॉलिटिक्स हो गया, कास्ट, एजुकेशन हो गया, क्लास हो गया, कुछ भी डिफरेंट जो स्ट्रक्चर्स हैं उनका कुछ फंक्शन है। वो क्या फंक्शन, वो फंक्शन क्या करता है, वो society को यूनाइट करके रखता है। जैसे आपका मैरिज, वो society को यूनाइट करके रखता है, ठीक है। और जनरल sociology जिसमें हम जनरल, अ, society के, society के डिवीजन के कॉन्सेप्ट्स पढ़ते हैं, फाइन। तो ये आपको दुर्खेम ने बोली ये सारी चीजें। फिर मैक्स वेबर ने क्या कहा, इन्होंने इंट्रोड्यूस किया माइक्रो वीवो sociology. इनको भी हम डिटेल में पढ़ेंगे, ये भी हम डिटेल में पढ़ेंगे, आप अभी टेंशन नहीं लेना, बस अभी स्कोप के लिए ओवरव्यू थोड़ा होना जरूरी है। माइक्रोवेव क्या, क्या क्यों लिया इन्होंने, इन्होंने कहा आप इंटरैक्शन पे ध्यान दो, आप इंटरप्रेट करो, interpretative understanding of society, fine. Interpretative understanding of society that means आप कोई अगर एक्शन कर रहा है, आप उस एक्शन को उसके मीनिंग से समझो। अगर दो लोग बात कर रहे हैं, आप देखो उन दो लोगों के आपस में बात करने का क्या मीनिंग है, उसको आप मीनिंग को इंटरप्रेट करो। ज्यादा ग्लोबल लेवल की आप बातें नहीं करो कि आप पूरे एक मैरिज इंस्टीट्यूशन की बात कर रहे हो, फैमिली इंस्टीट्यूशन की बात कर रहे हो, नहीं, आप उतना मैक्रो व्यू नहीं लो, आप एक माइक्रो व्यू लेके society को समझो कि अगर दो लोग बात कर रहे हैं उनके आपस में बात करने का क्या मीनिंग है, उनके उस एक्शन को आप इंटरप्रेट करो, और वही आपका स्कोप है sociology का। ये किसका बोलना था, वेबर का, ठीक। अब देखो during this period there are, there were two dominant schools जो थे, माइक्रो या फॉर्मल स्कूल एंड मैक्रो और सिंथेटिक स्कूल। मैक्रो जो मैंने आपको पहले बोला, uh, scope of sociology बहुत वाइड है, माइक्रो जैसे आपकी इंटरप्रिटेटिव अंडरस्टैंडिंग ऑफ sociology जो वेबर ने दी थी, ठीक है। ये हमें, uh, थिंकर्स के चैप्टर में, फोर्थ चैप्टर वो है, वो थिंकर्स हम इन डिटेल डिस्कस करेंगे। It aimed according to Max Weber and interpretative understanding of society. अब जो मार्क्सियन सोशियोलॉजिस्ट हैं, ये भी हमें आगे डिस्कस करना है, उन्होंने एक क्रिटिकल पर्सपेक्टिव लिया। थोड़ा मैं आपको ओवरव्यू दे देती हूँ।
मार्क्स का क्या कहना था, इन्होंने कहा था society आपके इकोनॉमी के लाइंस पे डिवाइड हो गई है। उसका क्या मतलब हुआ, देखो society में उन्होंने कहा दो ग्रुप्स हैं, एक हैव्स हैं और एक हैव नॉट्स हैं। हैव्स हो गए आपके इन सिंपल लेमैन टर्म्स आपके रिच हैं और यहाँ पे आपके पुअर हैं। ये आपके इंडस्ट्रियलिस्ट्स हैं जो ओनर्स हैं, फैक्ट्री ओनर्स हैं, और ये आपके लेबर्स हैं, ठीक है। और ये जो है मतलब ये इकोनॉमिक डिवीजन हुआ ना society का। अगर society को आप इस बात पे डिवाइड कर रहे हो अमीर और गरीब कौन है, इंडस्ट्रियलिस्ट और लेबर कौन है, that means एक इकोनॉमिक डिवीजन दे रहे हो society का। और आपके जितने भी बाकी स्ट्रक्चर्स हैं society के, जैसे पॉलिटी हो गया, रिलीजन हो गया, ये सारे, या एजुकेशन हो गया, ये सारे इसी अराउंड बिल्ड हैं, ठीक है। देखो एजुकेशन आपको स्कूल में भी ऐसी चीजें पढ़ाई जाएंगी जो आपको क्या बोल, बोला जाता है स्कूल में कि पढ़ो लिखो, अच्छा ठीक है आप कमाओ, ये जॉब कर लो, सैलरी आ जाएगी, ठीक है। फाइनली आपको किस तरफ लेके जाता है ये, ये सारा एजुकेशन सिस्टम कि ज्यादा कमाओगे ज्यादा अच्छी लाइफ आएगी। That means इसका एक इनडायरेक्ट एक आ, दूसरी चीज भी आपको क्या बोल रही है कि जो गरीब है उनकी लाइफ अच्छी नहीं है, आपको गरीब नहीं बनना, आपको अमीर बनना है, फाइन, यही चीज सिखाई जाती है। तो that means कहीं ना कहीं इकोनॉमी के लाइंस पे आपको डिवाइड कर रहे हैं, स्कूल से ही इनग्रेन कर रहे हैं ऐसा जो अमीर है उनके लाइफस्टाइल जो भी है, अमीर अच्छे हैं गरीब नहीं है, तो पढ़ो ताकि कल को अच्छी जॉब कर पाओ और अच्छी सैलरी ले पाओ और अमीर बन जाओ, ठीक है। रिलीजन, चर्च वगैरह जो भी है, आ, उस टाइम पे उन्हें चर्च के इन्फ्लुएंस की बात की थी कि वो जो है वो आपको बोलेंगे कि आफ्टर लाइफ पे ज्यादा ध्यान दो, अगर आप अभी पुअर हो, आपने पिछले जन्म में कुछ किया होगा तो नेक्स्ट जन्म में आप अमीर बन के पैदा हो जाओगे, ठीक है। या आप, आपको रिलीजन क्या बोलता है कि एक्सेस स्पेंडिंग मत करो, आप चीजें ज्यादा सेव करो। तो ये सारी चीजें किसकी तरफ आपको इशारा, अगर आप कैपिटलिज्म का देखो, कैपिटलिज्म क्या बोलता है, अगर आपके पास प्रॉफिट है कल को आप उस प्रॉफिट को इन्वेस्ट करो, और यहाँ से आपको रिलीजन बोल रहा है कि फजूल खर्ची नहीं करो, that mean जो पैसे हैं वो सेव करो। तो ये सारी चीजें जो है को रिलेटेड हैं, कहीं ना कहीं इकोनॉमी डिटरमिन करती है आपके बाकी स्ट्रक्चर्स कैसे होंगे, फाइन। तो ये सारी चीजें मार्क्स ने बोली, ये हमें उनकी सारी थियोरीज इन डिटेल भी डिस्कस करेंगे। तो वैसे ही करके आपके नियो मार्क्सिस्ट थे, इन्होंने कहा इकोनॉमी के साथ साथ कल्चरल पर्सपेक्टिव भी दिया मार्क्स एंड थॉट्स को। तो नियो मार्क्सिस्ट को आप समझ सकते हो ऐसे मार्क्स प्लस कल्चर। उन्होंने कहा सिर्फ इकोनॉमी नहीं कल्चर पे भी डिवाइड हो जाती है society. तो उन्होंने और इसका sociology का स्कोप वाइड किया उसमें कल्चरल स्टडीज को इंक्लूड करके। आगे टेलकॉट पार्सन्स, इनका again social action social systems, ये भी हमें डिटेल में पढ़ना है जब हम टेलकॉट पार्सन्स पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये भी अभी टॉपिक से थोड़ा हम अलग हो जाएंगे अगर मैं आपको अभी एक्सप्लेन करने लग जाऊँ ये सब क्या है। तो फेमिनिस्ट sociology, इन्होंने radical alternative gender based explanations दी। इन्होंने कहा जेंडर बेस्ड जो है अभी तक एक्सप्लेनेशन ज्यादा हमारे स्कॉलर्स ने नहीं दी है, तो अगर आप कोई भी स्टडी कर रहे हैं उसमें आप जेंडर इशू भी लें, तो इन्होंने जेंडर को लेके आए sociology की स्टडी में। फिर आगे post structuralism, post structuralism basically क्या करते हैं, ये कहते हैं जो भी इस्टेब्लिश्ड ऑर्डर है उस सबको डीकंस्ट्रक्ट करो।
ठीक है, और रियलिटी जो है वो चेंज होती रहती है, कोई एक स्टेबल, एक फाइनल, अ, कोई डेस्टिनेशन, फाइनल रियलिटी कुछ भी नहीं है, रियलिटीज चेंज होती रहती है, बनती रहती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हमारे पास एक एस्टैब्लिश थॉट था जेंडर, जब आपके दिमाग में जेंडर आता था, अगर आप कोई भी फॉर्म भरते थे मेल फीमेल, ठीक है, आज से कुछ साल पहले, अभी आप देखो अगर आप कोई फॉर्म बने जब वहाँ मेल फीमेल एंड अदर्स लिखा होगा, that mean gender जो समझा जाता था एक स्टेबल चीज है, फाइन, वो society को डिवाइड कर रहा है मेल या फीमेल में, वो आपको पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट बोल रहे हैं कि नहीं, एक सोशल कंस्ट्रक्ट है, ये चेंज होता रहेगा, अब इसमें अदर्स भी ऐड हुआ है, ठीक है। तो ये एक रियल लाइफ एग्जांपल से थोड़ा आपके लिए इजी बनाने के लिए, तो इन्होंने पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म से एक न, न, नया व्यू, एक नया एंगल मिला sociology को, इन्होंने इसको इंटरडिसिप्लिनरी बनाया, ठीक है, अलग-अलग, अ, डिसिप्लिन से मिला के इसका जो स्कोप है वो फर्दर एक्सपैंड किया। इन्होंने अब क्या अलग-अलग डिसिप्लिन मिला, इन्होंने कहा जैसे इश्यूज हैं, हेल्थ है, ageing, demographic issues, cybernetics, information technology, ये सारे स्कोप है sociology के, इन सारे चीज़ों को भी पढ़ना है। According to French author Jean Baudrillard, इन्होंने क्या कहा, मार्क्सिस्ट आइडिया जो है वो डोमिनेटेड था बाय इकोनॉमिक स्ट्रक्चर। कहा सिर्फ इकोनॉमी नहीं, रादर मास मीडिया वो भी डिटरमिन करता है आपकी society, क्योंकि मास मीडिया में आप क्या करते हो, कुछ साइंस इमेजेस देखते हो। अगर आप किसी एक पर्टिकुलर चीज़ के बारे में, चाहे वो पॉलिटिकल पार्टी हो, वो रिलीजन हो, कोई कंपनी हो, उनके बारे में एक मास मीडिया कैंपेन चलेगा, चाहे वो पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, अकॉर्डिंगली आपके माइंड को इम्पैक्ट करेगा, पॉजिटिव भी नेगेटिव भी, वो आपकी society को चेंज करता है। उनका ये मानना था कि आपकी जो society है वो सिर्फ इकोनॉमी से इम्पैक्ट नहीं होती, वो बाकी इंस्टीट्यूशन से भी इम्पैक्ट होती है, जिसकी एग्जाम्पल इन्होंने बोली मास मीडिया, ठीक है। तो इसमें हमने देखा स्कोप ऑफ ये sociology, तो हमने किससे इसको स्टार्ट किया कि जो स्कोप है society, sociology का स्कोप काफ़ी वाइड है, जैसे बाकी सोशल साइंसेस के कंपैरिजन में, फाइन, इसका एक्सट्रीमली वाइड है। फिर मैंने आपको कहा थोड़ा सा पार्ट आप स्किप कर दो, ये हम थिंकर्स में डिटेल में पढ़ेंगे। जैसे डरखाइम ने बोला सोशल फैक्ट जो है वो है इसका स्कोप, सोशल फैक्ट जो है वो स्कोप है sociology का। ये सोशल फैक्ट्स क्या होता है ये हम आगे पढ़ेंगे। फिर दुर्खीम ने और चीज़ें बताई, social morphology, physiology, general sociology, Weber का माइक्रो व्यू हमने देखा। फिर देखा हमने इसके स्कोप में क्रिटिकल पर्सपेक्टिव मार्क्सियन सोशियोलॉजिस्ट का, ठीक है। फिर हमने नियो मार्क्सिस्ट देखे, Marxist, Marxist thoughts plus culture perspective. फिर हमने देखा आगे टेलकॉट पार्सन्स ने कंबाइन किया social action and social systems को, ये हमें चैप्टर फोर में डिटेल में पढ़ना है। फिर हमने देखा नाइनटीन सिक्सटीज़ में आपकी फेमिनिस्ट sociology आ गई, तो gender based study, gender based explanation जो है वो आ गई हमारी सामने। फिर हमने फाइनली देखा पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म जो क्या करता है, डीकंस्ट्रक्ट करता है रियलिटीज को। फिर हमने कुछ इसमें और एडॉन्स देखे, जैसे मास मीडिया, वो भी इंपॉर्टेंट है आपकी society के लिए, वो भी इम्पैक्ट करता है society को, फाइन। तो ये सारी चीज़ें किसमें आ गई, इसकी स्कोप में। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं, sociology and other social sciences. देखो sociology का रिलेशन है अदर सोशल साइंसेज से, फाइन, एक स्टैंड अलोन सब्जेक्ट नहीं है, वो हम आगे देखते हैं किस किस सब्जेक्ट से इनका क्या रिलेशन है।
Sociology and economics, fine. अब देखो पहले मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ sociology एंड इकोनॉमिक्स क्या है। अब देखो, आप खुद ही सोचो, अगर हम इंडिया की बात करें, इंडिया बोलता है वेलफेयर इकोनॉमिक्स, ठीक है, इंडिया में चलता है welfare economics. India that means जो हमारा सेक्शन है, फॉर एग्जांपल बीपीएल हम लेते हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन, उनके लिए कोई स्कीम्स लेके आता है, फाइन। फॉर एग्जांपल अभी कोई, अ, एलपीजी गैस सिलेंडर, उनकी कोई स्कीम लेके आई, तो उसके लिए पहले उनको स्टडी करनी है society, उनको देखना है ऐसे कौन से लोग हैं, मतलब कितने लोग हैं जो अभी भी वुड एंड डंग वगैरह पे रिलाई करते हैं कुकिंग के लिए, ठीक है, और वो क्यों रिलाई करते हैं अभी इस पे, पहले उनके बिहेवियर, उनके पैटर्न को स्टडी करना है, उसी अकॉर्डिंग फिर ये एलपीजी स्कीम जो है वो लेके आनी है। तो जो स्कीम लेके आना किसका काम है, वो आपके, अ, गवर्नमेंट का काम आ गया, वो आपके इकोनॉमी से रिलेटेड हो गया, फाइन। वेलफेयर इकोनॉमिक्स की बात होगी, लेकिन उनको इसका डेटा किसका चाहिए, आपकी society का डेटा चाहिए। तो उनको किसकी जरूरत पड़ेगी, उनको सोशियोलॉजिस्ट की जरूरत पड़ेगी जो आपकी society को स्टडी करे। तो ये इनके रिलेशन हो गए। इकोनॉमी में क्या आपका एस्पेक्ट आ गया, मेथड्स ऑफ अर्निंग, ठीक है, अर्निंग आपका इकोनॉमी का एस्पेक्ट आ गया, आप कमा रहे हो तो आपकी इकोनॉमी चल रही है नेशन की। अब मेथड ऑफ अर्निंग, आपको पैसे जरूरत है, आपको कमाना है, इसकी वजह से आप क्या करोगे, क्या आप थेफ्ट करोगे? नहीं, आप कोई काम करोगे जो काम अप्रूव होगा, सोशली लीगली अप्रूव होगा बाय society, ठीक है। That means आप अपने काम के लिए चोरी नहीं करोगे, अगर आप काम करने के लिए एक्सटॉर्शन नहीं करोगे, आप क्या करोगे, आप कोई लीगल काम करोगे, जो काम आपकी society अप्रूव करती है, लुक डाउन अपॉन नहीं करती है आपकी society या आपका जो लॉ जस्टिस सिस्टम जो भी बना हुआ है। आप हमेशा society के जो अप्रूव्ड स्टैंडर्ड है उन पे रहने की कोशिश करोगे, कोई भी ऐसा काम नहीं करोगे जिसकी वजह से आपको society से ही निकाला जाए, ठीक है। तो अब अर्निंग आपकी इकोनॉमी का पार्ट आ गया, लेकिन वो कौन सा मेथड आप करोगे जो आपका सोशली अप्रूव्ड मेथड है, तो वो आपका किसका पार्ट आ गया, sociology का। तो ये इन दोनों का रिलेशन है। अभी देखो अगर इस पे भी हम एग्जाम्पल लेते हैं, कुछ साल पहले जैसे अभी इंस्टाग्राम रील्स का टाइम है, काफी फेमस चल रही है, ठीक है, यूट्यूब शॉर्ट्स का जमाना, अगर आप शॉर्ट्स देख लो, मतलब क-, कोई शॉर्ट्स ऐसे वायरल होते हैं कि इंसान सोचता है ये वायरल किस बात पे हुए, बेवकूफ शॉर्ट्स बने हुए, बेवकूफ री-, रील्स बने हुए हैं। कुछ साल पहले ये मेथड ऑफ अर्निंग नहीं चलता, इसको लुक डाउन अपॉन किया जाता था society में, पर अ, इसीलिए अब यहाँ जरिए से कमाना अजीब लगता था कि अपना फेस दिखाना, फिर ऐसी कोई हरकत करना या रील्स बनाना, डांस करना, या टिकटॉक वगैरह, ये कुछ टाइम पहले सोशली अप्रूव्ड नहीं था। पर आहिस्ता आहिस्ता अब इसकी ऑडियंस बढ़ रही है, इसको एक्सेप्टेंस मिल रही है। तो ये आपका मेथड ऑफ अर्निंग, अब यहाँ से लोग कमा रहे हैं ना, आप टिकटॉक से भी कमा रहे हैं, यूट्यूब से भी कमा रहे हैं, तो वो आपका इकोनॉमी का पार्ट बन रहा है और अब इसको वाइडर एक्सेप्टेंस मिल रही है, इसीलिए लोग यहाँ से कमा रहे हैं। तो ये आपके वाइडर एक्सेप्टेंस आपका किसका पार्ट हो गया, sociology का। तो ये रिलेशन है इन दोनों स्ट्रीम्स के बीच में, ठीक है।
Methods of earning money are also guided by social norms and values. जैसे मैंने कहा, चलो थेफ्ट एंड रॉबरी तो लीगली भी ठीक नहीं है, कोई काम जो सोशली अप्रूव्ड नहीं है आप वैसे भी अर्न नहीं करोगे। जैसे अभी मैंने आपको टिकटॉक की एग्जांपल दी, अब ये सोशली अप्रूव हो रहा है, इसको वाइडर एक्सेप्टेंस मिल रही है, अब पूरी पूरी फैमिली इकट्ठे बैठ के टिकटॉक बना रही है, तो अभी आहिस्ता आहिस्ता अप्रूव हो रहा है, तो अभी एक मेथड ऑफ अर्निंग बन रहा है society में, ठीक है। पर जब इसको सोशली अप्रूवल नहीं मिल रहा था तो उतना ज़्यादा ये काम नहीं चलता था, उतना यहाँ पे इसमें जो लोग हैं वो इन्वॉल्व नहीं थे। कंजम्पशन बिहेवियर, अब देखो कंजम्पशन बिहेवियर, लोग क्या कंज्यूम कर रहे हैं वो आपके इकोनॉमी का पार्ट आ गया। अब लेकिन क्यों वो कंज्यूम कर रहे हैं वो आपकी society का पार्ट आ गया, that is affected by your social and cultural values. For example branded चीजें, ब्रांडेड क्लोथ से आप क्या करना चाहते हो, society में अपना स्टेटस बढ़ाना चाहते हो। अब ब्रांडेड क्लोथ्स खरीदना आपका इकोनॉमी का पार्ट है, वो चीजें खरीद रहे हो, लेकिन आप एक यही मुझे पूमा की ही शर्ट लेनी है, ये आप क्यों बोलते हो? क्योंकि कहीं ना कहीं आपका सोशल वैल्यू, आपका कल्चरल वैल्यू उस तरीके का बन गया है कि आपको अमीर ही दिखना है, आपको हाई स्टेटस चाहिए society में, ठीक है। तो वो किसका पार्ट हो गया, आपके sociology का। तो ये इन दोनों के बीच में रिलेशन है। आपके पेरे बर्ड्यू, जो भी इनको <laughs> प्रोनाउंस करना चाहो, टंग ट्विस्टर जैसे लगते हैं मुझे इनके नाम, तो उन्होंने कहा था economist takes into consideration even the cost of externalities like suicide and pollution. अब देखो सुसाइड, पोल्यूशन वगैरह ये आपकी society से रिलेटेड चीजें हैं, लेकिन इकोनॉमिस्ट को इनकी भी जरूरत है। सुसाइड ज्यादा होंगे तो प्रोडक्टिविटी कम हो जाएगी, ठीक है, आपकी लॉस ऑफ प्रोडक्टिविटी हो जाएगी, और सुसाइड प्रॉब्लम हो, आपको हेल्थ केयर में ज़्यादा इन्वेस्ट करना होगा, तो इकोनॉमी के लिए वो ठीक नहीं है अगर प्रोडक्टिविटी लॉस हो जाए, हेल्थ केयर में ज़्यादा आपको इन्वेस्ट करने पड़े पैसे, उसमें आप बाकी चीज़ों में फिर इन्वेस्ट नहीं कर पाओगे, तो वो चीज़ें आपकी इकोनॉमी के लिए ठीक नहीं है। पोल्यूशन अगर बढ़ जाए, पोल्यूशन अब स्टडी करना आपके इकोनॉमिस्ट के लिए भी ज़रूरी है, क्योंकि नेचुरल रिसोर्सेज जो आपके रॉ मटेरियल्स बनते हैं इंडस्ट्रीज में वो ज़रूरी है इकोनॉमिस्ट के लिए वो स्टडी करना। तो ये सारी चीज़ें को रिलेटेड है, स्टैंड अलोन सब्जेक्ट कोई नहीं है, हर सब्जेक्ट दूसरे सब्जेक्ट से कुछ ना कुछ लेता आ रहा है। Fine. For example the capitalist mode of production of different countries is viewed differently. ये कैपिटलिस्टिक मोड ऑफ प्रोडक्शन क्या होता है, ये भी जब हम कार्ल मार्क्स वगैरह पढ़ेंगे तो आपको वहां पे क्लियर हो जाएगा। Indian capitalism is viewed as compulsive capitalism, while as Japanese capitalism is viewed as nationalist capitalism. देखो कैपिटलिज्म हमें पता है प्रॉफिट मेकिंग, ठीक है, अब प्रॉफिट पे ज्यादा ध्यान है। अब है तो कैपिटलिज्म एक ही चीज, लेकिन हर कंट्री का अलग है। ये भी आपको बताता है कि कैपिटलिज्म आपकी इकोनॉमी, लेकिन हर कंट्री का अलग है, that means कुछ ना कुछ सोशल वैल्यूज हैं जो उसको इम्पैक्ट कर रही हैं। हमारा चलता है कंपल्सिव कैपिटलिज्म, हम बिलीव करते हैं एलपीजी, आपने पढ़ा होगा इकोनॉमी में, ये क्या है, liberalisation, privatisation, globalisation, that means government interference जो है वो मिनिमम है। लेकिन जापान का, जापान का क्या है, नेशनलिस्ट कैपिटलिज्म की ये सिटीजन को या नेशन इंटरेस्ट जो है वो अबव रखते हैं, then उनका प्रॉफिट वगैरह, ठीक है।
तो ये आ गया आपका जापान और ये आ गया आपका इकोनॉमी और sociology का रिलेशन। क्लासिक sociology में one extreme position has been adopted by Marx. तो आप जहां भी इकोनॉमी sociology आएगा मार्क्स तो आप लिख के ही आओगे। जो मैंने आपको economic substructure and super structure की बात बताई कि देखो ये आपका इकोनॉमिक सबस्ट्रक्चर है, ये इकोनॉमी है, ये ही डिटरमिन करेगी आपके बाकी सुपर स्ट्रक्चर्स, आपकी पॉलिटी किस तरीके की चलेगी, आपकी, आपका रिलीजन कैसा होगा, ठीक है, ये सारी चीजें, आपका एजुकेशन लेवल पे आप क्या बता रहे हो। अब देखो पॉलिटी, पॉलिटिक्स में कैसे ही चलता है आपका इकोनॉमी, कैंपेनिंग में जो पार्टी जितना पैसा खर्च करती है अल्टीमेटली जीत उसी पार्टी की होगी। और जैसे हॉर्स ट्रेडिंग का इश्यू आता है, एमएलएज खरीदती है एक पार्टी दूसरी, तो कहीं ना कहीं मनी फ्लो हो रहा होता है, तो वो भी डिटरमिन करता है अमीर पार्टी के बनने के चांसेस ज्यादा होते हैं। तो यहाँ से भी इनका रिलेशन है। अब देखो दुर्खीम ने theory of division of labour में भी सोशियोलॉजिकल एक्सप्लेनेशन ही दी थी। डिवीजन ऑफ लेबर जब एक काम को, इसमें आपका गोल एक हो लेकिन उस काम को आप डिवाइड करो, ठीक है, कोई काम किसी को दे दिया, कोई काम किसी को दे दिया, उन्होंने उसका भी सोशियोलॉजिकल एक्सप्लेनेशन ही दिया था। वो हमें आगे पढ़ना है चैप्टर फोर में, अभी आप उसमें ये नहीं हो जाना। अगर बीच में मैं इसमें कोई चीज स्किप कर रही हूँ तो जान के कर रही हूँ, क्योंकि मैं चाहती हूँ अभी आप वन डायमेंशनल चलो। अगर मैं आपको इसमें बीच में थिंकर्स भी यहीं पे बताने लगूँ तो आपके लिए वो ओवरलोड हो जाएगा। अब इनके डिफरेंस देखते हैं, इकोनॉमिक्स नैरो की डिफरेंस देख लेते हैं। इकोनॉमी नैरो एंड स्पेसिफिक है, अंडरस्टूड। sociology का वाइडर स्कोप है, ये बात बताते बताते मैं थक गई आप लोगों को। इकोनॉमिक्स जो है would lay emphasis on relationship between pure economic variables, वो जैसे क्या हो गए वो वेरिएबल्स, प्राइस एंड सप्लाई पे ध्यान देगा, मनी फ्लोज, इनपुट आउटपुट, ठीक है। और जो sociology है would study the production enterprise as a social organisation. अगर ये रिलायंस जियो को भी पढ़ेगा sociology तो उसका सोशल पर्सपेक्टिव देखेगा, उसका इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव नहीं देखेगा, ठीक है। अगर ये सप्लाई ऑफ लेबर देखेगा, देखेगा सप्लाई ऑफ लेबर कैसे इम्पैक्ट होता है वैल्यूज एंड प्रेफरेंसेस से, तो ये सारी चीजें society sociology में आ गई। जो ट्रेडिशनल इकोनॉमिस्ट हैं they seek to understand economic activity in a broader framework of ownership of relationship to the means of production, कि जो आपकी मींस ऑफ प्रोडक्शन है उसमें क्या, जो आपके टूल्स है उसके वो आप ओन करते हो, क्या वो फैक्ट्री आप ओन कर रहे हो कि वहां पे कि you are owned, इधर you own the factory और you are owned by the factory owner, ठीक है, वो रिलेशन देखता है। और sociology ने क्रिटिसाइज किया है इकोनॉमिक थियरी को as being reductionist in nature, ठीक है। मार्क्स को भी इसी बात पे क्रिटिसाइज किया था कि वो रिडक्शनिस्ट है, वो हर कोई चीज को बोलते हैं कि इकोनॉमी से ही रिलेटेड है। इंडिया, इंडियन कैपिटलिज्म को भी उन्होंने कहा इकोनॉमी से रिलेटेड है, रिलीजन को भी इकोनॉमी से रिलेटेड है, उनकी हर बात कहाँ पे आके खत्म होती है, इकोनॉमी। तो उनको बोला भी जाता है इकोनॉमिक डिटर्मिनिज्म थियरी, उनकी थियरीज को, ठीक है, उन्हें हर जगह इकोनॉमी की बात की। It is more systemized and is more scientific, fine.
और sociology जो है मैंने आपको पहले भी कहा सोल्यूशंस नहीं देता है, ये एनकरेज करता है क्रिटिकल पर्सपेक्टिव, ये आपकी ब्रेनस्टॉर्मिंग करता है कि हर व्यू से आप उसको एनालाइज करो, लेकिन आपको सोल्यूशंस नहीं देते क्योंकि फिर इसमें एक बायस आ जाएगा। लॉ ऑफ डिमांड ये आपको बिल्ड करता है बड़ी बड़ी थ्योरी जो जनरल होती है, for example law of demand and supply, जिसकी ज़्यादा डिमांड होगी अकॉर्डिंगली उसकी सप्लाई वैसी चलेगी, ये आपको इकोनॉमी बोलता है। और जो यूनिवर्सल लॉज है दो की वो दिए हैं, जैसे आगे आगे आप थिंकर्स पढ़ोगे आपको पता चलेगा, एक जनरल ग्रैंड फ्रेमवर्क देने की भी कोशिश की है, लेकिन अभी भी ये जो यूनिवर्सल लॉज हैं वो कंटेस्टेड हैं, सोशियोलॉजिस्ट नहीं मानते हैं उनको, एज क्योंकि there is little consensus in sociology itself over the perspective which should be used, क्योंकि अभी तक तो इसी बात पे ये चल रहा है कि whether we should use scientific method to study sociology और नॉट, ठीक है। अभी, अभी जो, अ, मेथड पे ही अभी वो नहीं, एक्सेप्टेंस नहीं मिल रही, इनमें यूनानिमिटी नहीं है, अ, कि कौन सा मेथड हमें यूज करना चाहिए society को पढ़ने के लिए, तो एक जनरल लॉ कहाँ से लेके आएंगे। तो फिर अलग-अलग, अ, और भी इसमें व्यूज आ गए, इकोनॉमिक sociology दैट मीन्स आपकी जो इकोनॉमी है वो कैसे आपकी society डिटरमिन करती है, जेंडर बजटिंग, फेमिनिस्ट, अ, इकोनॉमिक्स, ठीक है, ये सारी चीज़ें भी sociology और इकोनॉमी दोनों को मिलाती है। जेंडर बजटिंग भी कि उसमें जेंडर रिलेटेड पॉलिसीज हों, और फेमिनिस्ट इकोनॉमिक्स भी कि उसमें फेमिनिज्म का भी और वुमेन एम्पावरमेंट की भी जो, अ, की बात है वो आपकी पॉलिसीज में रिफ्लेक्ट करे। तो ये सारी चीज़ें इकोनॉमी एंड sociology को मिलाती हैं। इकोनॉमिक्स जो है increasingly use sociological research to formulate new theories and policies, ठीक है, वो मैंने आपको बताया। उनको sociology का डेटा चाहिए जिससे वो आगे नई, अ, पॉलिसीज बना सके, और sociology बाद में स्टडी करता है इम्पैक्ट क्या है उन पॉलिसीज का। इसमें आप एलपीजी की जो मैंने आपको एग्जांपल दी थी, जैसे उनको गैस के लिए कोई पॉलिसी लेके आनी है, लाएगा गवर्नमेंट, गवर्नमेंट को ये रिलेटेड किससे है, आपके इकोनॉमी से रिलेटेड है, ठीक है, और, अ, उसको वो लाने के लिए डेटा कौन देगा, वो डेटा आपको सोशियोलॉजिस्ट प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। क्योंकि फर्दर जो इकोनॉमिक्स है वो ऑफन प्रिसाइज टर्मिनोलॉजीज यूज करता है, और वो यूज, वो हेल्प किससे होती, किसको होती है उसकी sociology को। वो कैसे, फॉर एग्जांपल हमें कौन सी पॉलिसीज लेके आए, अगर इकोनॉमिक रिलेटेड देखें जीएसटी, तो जीएसटी क्या है, टैक्स पॉलिसी है। इस टैक्स अगर टैक्स में कोई भी चेंज आता है वो क्या चेंज करेगा, लोगों का स्पेंडिंग बिहेवियर, सेविंग बिहेवियर। तो स्पेंडिंग सेविंग बिहेवियर कौन सा आ गया, आपकी sociology का पार्ट आ गया। और ये जो टर्मिनोलॉजी है जीएसटी लेके आ गए, या law of demand and supply, मैंने पहले भी कहा, वो जो डिमांड है, किसी चीज़ की डिमांड ज़्यादा क्यों है, फॉर एग्जाम्पल ब्रांड कॉन्शियसनेस, उनकी डिमांड ज़्यादा क्यों है, कि वो आपका social values, culture values determine करता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपस में को रिलेटेड है। तो ये आई गेस लेक्चर ज़्यादा लंबा हो जाएगा, हम यहाँ पे स्टॉप करते हैं। नेक्स्ट टाइम पे हम sociology एंड साइकोलॉजी स्टार्ट करेंगे। तो अगर आपको लेक्चर पसंद आया do give a thumbs up, और कमेंट्स में बताएं आपको लेक्चर कैसा लगा। कोई और लेक्चर आप चाहते हैं मैं लेके आऊँ तो वो भी मेरे को बताएं, तो वो भी लेने, लेके आने की कोशिश करूँगी। तो till the time I upload next video, bye bye, take care, have a great day.